Hello, very very good evening to all of you. तो जैसा कि लास्ट क्लास में हमने net factor income from abroad के बारे में डिटेल डिस्कशन किए थे और आपको एनएफआई का एक फॉर्मूला भी समझ में आया था कि NFIA equals to factor income from abroad minus factor income to abroad. इसमें कुछ टेक्निकल वर्ड थे फ्रॉम और टू, इनके अपने एक साइन थे पॉजिटिव एंड नेगेटिव। इस पे भी लास्ट क्लास में हमने अच्छे से डिस्कशन कर लिया है। उस क्लासेस को प्लीज अच्छे से आप देखें, तभी आप न्यूमेरिकल को अच्छे से हैंडल कर पाएंगे। आज एक नया दिन और शुरुआत करते हैं आज एक नए टॉपिक के साथ में national income में ही। डियर, आज का जो मैं टॉपिक डिस्कस करने जा रहा हूं आपके साथ में, ये टॉपिक है आज का, मैं आपको डेप्रिसिएशन डेप के बारे में बातें करना चाहूंगा। आज आज बहुत डिटेल डिस्कशन करेंगे डेप और उसके बाद कुछ फॉर्मूला कैसे बनाते हैं हम। तो मैं डेप के बारे में बात करूंगा, डेप्रिसिएशन क्या होता है। तो दो चीजें होती हैं अगर आप देखें, एक होता है ग्रॉस, ठीक है जी, और एक होता है नेट। ये दो वर्ड होते हैं, ग्रॉस और नेट। क्लियर है? ग्रॉस का मतलब तो आप समझते ही हैं, इसको हम बोलते हैं हिंदी में सकल, और नेट का मतलब होता है शुद्ध। दो शब्द हैं, ग्रॉस और नेट। अब आपको मन में समझना होगा इस पहले बात को कि ग्रॉस क्या है, नेट क्या है और डेप क्या है। देखिएगा, ये मोबाइल फोन है, ठीक है। मैं आज से इसको दो साल पहले जब लिया था, इस चीज को मैंने मोबाइल फोन जब दो साल पहले लिया था तो ये बीस हजार रुपए का था, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का। मान लीजिए एक उदाहरण है, ये बीस हजार रुपए का फोन था। तो आप मुझसे पूछते हैं कि सर आपका ये फोन कितने का है, तो मैंने आपसे बोल दिया कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का है। मेरी बात समझे, क्लियर है? तो ये जो ट्वेंटी थाउजेंड मैंने आपको बताया, ये क्या है, ये जो है मैंने अभी आपको बताया इस समय वही रेट बताया जिस रेट में मैं लाया था, ये मेरा जो है ग्रॉस है। लेकिन आपको मैं बीस हजार रुपए में या किसी को भी मैं बीस हजार रुपए में ऑफर करूंगा कि मेरा फोन बीस हजार का मैंने लिया था, बीस हजार में ले लो, वो नहीं लेगा, जाहिर सी बात है, सेकंड हैंड है ये अब। तो वो जो है वो मुझसे कहता है कि जी मैं तो इस फोन को जो है ज़्यादा ज़्यादा मैं बारह हज़ार रुपये दूंगा, समझिएगा, क्लियर है। तो वो कहता है जी बारह हज़ार रुपये दूंगा, बारह हज़ार, वो बारह हज़ार रुपये आज के रेट पे पे करने के लिए रेडी है। तो मेरे जो प्राइस थे आज जो पे करने के लिए रेडी है बारह हज़ार रुपये, इसमें कितना डिडक्ट हो गया?
इसमें कितना डिडक्ट हो गया, कितनी वैल्यू रिड्यूस हो गई। इसमें जो है आप देख पा रहे हैं कि ये आठ हजार रुपये वैल्यू रिड्यूस हो गई है। तो प्यारे बच्चे, जो टूट फूट के कारण, पुराना होने की वजह से, घिसावट होने की वजह से, मतलब कि डेप्रिसिएशन होने की वजह से जो वैल्यू में गिरावट आती है, जो गिरावट आती है, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं डेप, ठीक है। और आपको समझ में आ गया होगा कि अब ग्रॉस वैल्यू क्या होती है। बीस हजार रुपये, अगर मैं आज भी इसको बोल रहा हूँ ये बीस हजार रुपये का है, मैं ग्रॉस वैल्यू बता रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि यार पुराना होने की वजह से आठ हजार रुपये कीमत तो इसकी अब कम हो गई, मैं डेप्रिसिएशन की बात कर रहा हूँ। और इस समय मैं जो है दे दूंगा आपको, ये जो इसकी वैल्यू बची है वो बारह हजार रुपये बची हुई है, ये इसकी नेट वैल्यू है। तो आप अच्छे से पहले समझ पाए कि ग्रॉस क्या होता है, नेट क्या होता है और डेप क्या होता है। सर बिना नोटिफिकेशन के ही अब क्लास क्यों चालू हो जाती है? पहले तो नहीं, शेड्यूल तो क्लासेस का लगा होता है पहले से ही, एक बार आप प्लीज चेक कीजिएगा, क्लासेस का शेड्यूल जो है पहले से ही लगा हुआ था। हाँ जी, चलिए जी भाई, मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो अब आपको यहां से एक बात और अच्छे से समझ लेनी है, अपने जहन में इस बात को आपको बिठा लेना है। क्लियर है? क्या चीज बिठा लेना है आपको यहां पर कि आपका जो है बेटा ग्रॉस के अंदर ऑलरेडी डेप्रिसिएशन इंक्लूडेड होता है और नेट के अंदर डेप्रिसिएशन नहीं होता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? ग्रॉस में डेप्रिसिएशन ऑलरेडी इंक्लूड बीस हजार रुपये, मतलब डेप एप सब मिला मुलू करके, और नेट के अंदर डेप्रिसिएशन नहीं होता है। तो आपको एक बात समझ लेनी है, क्या सिंपल सा फार्मूला आपको समझना है, यहीं से आप कुछ खैर फार्मूला आप याद ही ना करो तो ज़्यादा बेहतर है। क्लियर है? तो मैं आपसे सीधी सी बात कर लेता हूँ, साधारण सी बात कर लेता हूँ। ग्रॉस, ठीक है ना, ग्रॉस में डेप इंक्लूड होता है या डेप होता है, मैं सीधा लिख देता हूं, ठीक है जी। और इस बात को भी लिख देता हूं मैं यहां पर कि नेट में डेप नहीं होता है। क्लियर है जी? छोटी छोटी बातें हैं, फॉर्मूला बनाने में काम आएंगी। अगर मैं अब देखूं यहां पर कि एक चीज देखिएगा, ये क्या है, ग्रॉस। ग्रॉस में से जैसे ही मैं डेप माइनस कर दूंगा तो रिजल्ट क्या आएगा, रिजल्ट आएगा यहां पर नेट। क्लियर है जी? दूसरी बात मैं कर दूं कि आपका नेट है, इसमें डेप नहीं होता ना, जैसे ही इसको आप डेप दे दोगे तो ये क्या बन जाएगा आपका, ये आपका ग्रॉस बन जाएगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई? क्लियर है? तो ग्रॉस में डेप होता है, नेट में डेप नहीं होता। तो ये पूरा का पूरा क्या था आपका एक, ये आपका एक डेप्रिसिएशन का एक मैंने एग्जांपल लिया और कुछ बेसिक सी बातें मैंने आपको बताने की कोशिश की। अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं भी होता है तो मत कीजिए, ठीक है। इतनी सी बात ध्यान रख लीजिएगा, point number one, point number two, आपका दिमाग वहां पर अपने आप काम करेगा, ठीक है जी। क्लियर है? आगे बढ़े। अब मैं बात करूंगा यहां पर, अ, एनआईटी की, नेट इनडायरेक्ट टैक्स की मैं बात करने जा रहा हूं अब आपसे।
देखिएगा, बात करते हैं अब हम एनआईटी नेट इनडायरेक्ट टैक्स की। टॉपिक है मेरा नेट इनडायरेक्ट टैक्स, जिसको शॉर्ट में हम क्या बोलेंगे, जिसको शॉर्ट में हम बोलेंगे एनआईटी, नेट इनडायरेक्ट टैक्स। क्या होता है इसको आप समझिएगा बच्चे। आ, देखिएगा इस चीज को जरा पहले समझने की आप यहां पर आ, कोशिश करें। इस पे हम आप एनआईटी पर आओ। एनआईटी से पहले हम एक काम करते हैं कि आपका factor cost and market price के बारे में समझते हैं कि बेसिकली फैक्टर कॉस्ट क्या होता है, मार्केट प्राइस क्या होता है। चलिए पहले मैं आपको एनआईटी बात बता देता हूं, उसके बाद आप वो कर लीजिएगा। देखिएगा एनआईटी नेट इनडायरेक्ट टैक्स। अब क्या होता है कि कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज का जब प्रोडक्शन होता है तो गवर्नमेंट क्या करती है, उसके ऊपर टैक्स लगाती है। बताइए लगाती है या नहीं लगाती है? तो गवर्नमेंट उसके ऊपर क्या लगाएगी, गवर्नमेंट उसके ऊपर जो है टैक्स अप्लाई करेगी। कैसे, जरा इस चीज को जरा समझने की कोशिश कीजिए। मान लो मैं एक चीज का प्रोडक्शन कर रहा हूं, कोई एक चीज है जिसका मैं, जिसको मैं प्रोड्यूस कर रहा हूं, एक्स है, क्लियर है। अब इसके प्रोडक्शन में क्या क्या चीजें मुझे लगेंगी, इसके प्रोडक्शन में मुझे सबसे पहले क्या देना पड़ेगा, एक लेबर देना पड़ेगा। जब मैं लेबर दूंगा तो और मुझे इसके प्रोडक्शन को करने के लिए और क्या देना पड़ेगा, मुझे लैंड देना पड़ेगा। इसके, इस चीज को प्रोड्यूस करने के लिए मुझे क्या लगाना पड़ेगा, मुझे कैपिटल लगाना पड़ेगा। इस चीज के प्रोडक्शन के लिए मुझे और क्या देना पड़ेगा, मुझे जो है एक एंटरप्रेन्योर, ठीक है, मुझे एंटरप्रेन्योर लगाना पड़ेगा। आपको पता है लैंड क्या है, आपको पता है लेबर क्या है, आपको पता है कैपिटल। एंटरप्रेन्योर वो व्यक्ति, वो साहस, वो हिम्मत जो कि रिस्क को अफोर्ड करता है। एक किसान भी जब खेती करता है तो वो लैंड लगाता है, वो आप एज अ खुद लेबर काम करता है, वो कैपिटल भी लगाता है, कच्चा बील खाद वो लेकर के आता है, तो लैंड भी लगा रहा है, लेबर भी दे रहा है और कैपिटल लगा रहा है। एंटरप्रेन्योर वो रिस्क भी तो ले रहा है कि अगर बरसात नहीं हुई या बरसात बहुत ज्यादा होगी तो फसल बर्बाद भी हो सकते हैं। तो वो जो रिस्क लेने की जो कैपेसिटी है, इस कैपेसिटी को हम एंटरप्रेन्योर बोलते हैं। मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है? तो एक बिजनेस किसी चीज के प्रोडक्शन करते हैं तो उसमें लैंड, लेबर, कैपिटल के साथ में पहले, सबसे पहले तो एक एंटरप्रेन्योर ही आता है, तभी तो चीजें को जो है वहां पर क्या होता है, चीजों को हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। और इन चारों को हम क्या कहेंगे, इन चारों को हम बोलते हैं क्या, फैक्टर। क्लियर है? आप रिसोर्स बोल दीजिए या इसको आप फैक्टर बोल दीजिए, बात एक ही है, ठीक है। अब आपको पता है कि भैया आपने लगा तो दिया, अब लगाने के बदले में क्या होगा, आपका खर्चा आएगा ही नहीं आएगा। मान लीजिए लेबर लगाया और लेबर पे आपका खर्चा जो है आपका तीन रुपए का खर्चा आया, आपने लैंड लगाया, लैंड पे आपको एक रुपए का आपको रेंट देना पड़ा, इंटरेस्ट पे आपका दो रुपए जा रहा है, क्लियर। एंटरप्रेन्योर जो प्रॉफिट कमा रहा है, मान लीजिए वो भी आपसे, आपसे एक रुपया आपका प्रॉफिट ले रहा है। तो इस चीज को बनाने में कितना खर्चा आया? अगर मैं किसी को बनाऊँगा तो उसका कॉस्ट मैं किस तरीके से देखूँगा, मैं उसका कॉस्ट किस तरीके से देखूँगा? मैं देखूँगा कि मेरा जो है रेंट कितना जा रहा है। हाँ जी, देखिए जरा, तो यहाँ पर आ, मैं अगर किसी का प्रोडक्शन कर रहा हूँ उसका कॉस्ट कैसे मेजर करूँगा? ये तो देखूँगा कि मेरा इस पे रेंट कितना लगा, इस पे मेरा वेजेस कितना गया और इस पे मेरा जो है इंटरेस्ट कितना गया। ये सारी चीज़ें मैं जो देखूँगा तो बेसिकली क्या है, लेबर के बदले में मैं मुझे देना पड़ रहा है, क्या देना पड़ रहा है मुझे यहाँ पर, इसको मुझे वेजेस देना पड़ रहा है, मुझे लैंड के बदले क्या देना पड़ रहा है, रेंट देना पड़ रहा है। एंटरप्रेन्योर जो है, जो बिजनेस स्टार्ट करेगा उसको मुझे क्या देना पड़ेगा, एज अ बिजनेस प्रॉफिट देना पड़ेगा, और जो कैपिटल दे रहा है उसको क्या देना पड़ेगा, उसको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो ये जो चारों की चारों चीजें देख रहे हैं ना, आपको मालूम है कि ये क्या है, ये फैक्टर है, labour, land, entrepreneur and capital. Clear है, दीज आर फैक्टर. और अगर आप मैं बात करता हूं wages, rent, profit and interest, ठीक है ना, ये हमारा क्या है, फैक्टर कॉस्ट है। तो जो फैक्टर के ऊपर मेरा कॉस्ट आया, जो फैक्टर के ऊपर मेरा कॉस्ट आया है वो कॉस्ट कितना है चाहिए प्रोडक्शन में। तो अगर आप देखेंगे फैक्टर के ऊपर कॉस्ट जो आ रहा है वो तीन और एक चार, चार और एक पाँच, पाँच दो आपका सात, तो सात रुपए का मेरा कॉस्ट आया। तो फैक्टर कॉस्ट कितना है जी, सात रुपए है। तो आपको पहले फैक्टर कॉस्ट समझ में आया क्या होता है फैक्टर कॉस्ट, मेरी बात समझे या नहीं समझे? कि आप किसी चीज़ का प्रोडक्शन करते हैं तो जो उसके फैक्टर को लाने में या फैक्टर को मैनेज करने में जो उस पर खर्चा आता है उस कॉस्ट को हम बोलते हैं फैक्टर कॉस्ट। अब ये सात रुपए तो क्या है, ये सारे फैक्टर को मिला करके प्रॉफिट मिला करके है, सब कुछ दे दू करके है। तो लेकिन क्या ये सात रुपए ही, सात रुपए ही बाजार में ये प्राइस जाएगा बिकने के लिए? बताओ, सात रुपए में तो ये ऑफर नहीं होगा ना। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट प्रोडक्शन पे टैक्स भी लगाती है। मेरी बात समझिएगा, सरकार अगर दो रुपए टैक्स लगा रही है और सरकार गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन पे जो भी टैक्स लगाती है उस टैक्स को हम बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स होता है, एक होता है डायरेक्ट टैक्स। मेरी बात समझिएगा, क्लियर है? पहले इन बातों को आप समझ लीजिए तो ज्यादा आपको इजी होगा आगे समझने में।
देखिएगा दो तरीके की टैक्स होती है, मैं यहाँ पे बता देता हूँ, फिर मैं इसको इरेज कर दूंगा, इसकी नीड भी नहीं है इतनी, अभी नहीं है फिलहाल। एक होता है डायरेक्ट टैक्स और एक आपका होता है इनडायरेक्ट टैक्स। ठीक है जी। डायरेक्ट टैक्स क्या होता है आपका बच्चे, जैसे कि मान लो मेरे इनकम पे टैक्स लगा, कौन देगा? मुझे ही देना पड़ेगा। ये हुआ डायरेक्ट टैक्स, जिस पर लगता है उसके, उसको, उसका बर्डन उसी को अफोर्ड करना पड़ता है, कोई और पे नहीं करेगा। देखिए इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, जैसे मान लो कि, अ, सिनेमा हॉल वाले पे जो है, अ, गवर्नमेंट ने एंटरटेनमेंट टैक्स लगाया और उसने क्या करा, उस बर्डन को जो है पब्लिक पर ट्रांसफर कर दिया। अब जो टिकट लेगा वो उसके टैक्स को अफोर्ड करेगा। इस टैक्स को क्या बोलते हैं हम? Indirect tax. जो गुड्स एंड सर्विसेज आप खरीदते हो तो उस पर टैक्स लिखा रहता है, इतना टैक्स है, वो प्रोड्यूसर पे लगाता है, उसने आपके ऊपर ट्रांसफर कर दिया। तो इसे इनडायरेक्ट टैक्स होता है, जो कि लगता किसी और पर है और वो उसका बर्डन ट्रांसफर कहीं और हो जाता है। ऐसे टैक्स को इनडायरेक्ट टैक्स कहते हैं और वो टैक्स जिस पे लगेगा उसी को अफोर्ड करना पड़ेगा, लाइक इनकम टैक्स। ऐसे टैक्स को हम डायरेक्ट टैक्स कहते हैं। तो जो गुड्स एंड सर्विसेज पे जो टैक्स लगता है, कौन सा टैक्स लगता है? वो इनडायरेक्ट टैक्स लगता है। तो मान लीजिए गवर्नमेंट ने क्या करा, गवर्नमेंट ने इनडायरेक्ट टैक्स लगाया, ठीक है जी, और गवर्नमेंट इनडायरेक्ट टैक्स मान लीजिए दो रुपए लगाती है, तो क्या अब ये बाजार में सात रुपए का ऑफर होगा? बिल्कुल भी नहीं होगा। भैया एक रुपए कमा रहा है, दो रुपए सरकार को कहां से टैक्स दे देगा ये? मतलब प्रॉफिट भी चला जाए, जीरो इनकम, और एक रुपये अपने जेब से भी लगा सरकार को दे, बाजार में कभी भी इस पे ऑफर नहीं होगा। मेरी बात समझे? तो क्या हो, क्या होना चाहिए? आप कहोगे सर इसमें इनडायरेक्ट टैक्स प्लस होना चाहिए, नीड है, प्लस करो सर, क्या? Indirect tax. चलिए जी, आपकी बात बिल्कुल भी डिनाई नहीं करेंगे, प्लस कर दिया। अब ये बाजार में नौ रुपए का हो गया। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? लेकिन अब कोई चीज ऐसी होती है जो कि काफी नेसेसरी होती है लोगों के लिए, लोगों के लिए बहुत जरूरी होती है उनके जीवन के लिए। जैसे मान लीजिए गैस सिलेंडर बहुत जरूरी है लोगों के लिए, खाना बनाने का काम आता है। गरीब लोग जो हैं वो भी उसका इस्तेमाल करते हैं, अमीर लोग भी इस्तेमाल करते हैं। तो जो गरीब लोग हैं वो जो गैस सिलेंडर का इस्तेमाल करते हैं, अगर उस पर टैक्स लगते लगे और वो महंगा हो जाए तो उनके लिए तो भैया सस्टेन करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, सर्वाइवल करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसी चीज़ जो कि गरीबों के लिए है, जैसे कि कोई खाद बनाना, यूरिया बनाना, जो किसानों उसके ऊपर टैक्स लगेगा तो किसानों को महंगा पड़ेगा लागत, तो किसान कैसे उसको अफोर्ड करेंगे और फिर, फिर खेती कैसे होगी और फिर अनाज कैसे पैदा होगा और देश का फिर पेट कैसे भरेगा। और वो चीज़ महंगी हो गई तो गरीब अपना पेट कैसे पालेंगे। ये बहुत बड़ी समस्या है कि जो चीज़ नेसेसरी है उसकी कीमत ज़्यादा हो गई तो गरीबों की पहुंच से दूर हो जाएगी, फिर गरीब सर्वाइव कैसे करेंगे। तो जैसे कि गैस सिलेंडर का मैंने उदाहरण दिया, तो पहले क्या होता था, कि पहले भी हजार रुपए की उसकी लागत आया करती थी, तो पहले ये हुआ करता था कि उसमें से, मान लो हमें वो पाँच सौ रुपए का पड़ रहा है, तो हमारे बिहाफ पर गवर्नमेंट पाँच सौ रुपए टैक्स पे कर देती थी, वो सॉरी पाँच सौ रुपए गवर्नमेंट कंपनी को पे कर देती थी कि पाँच सौ रुपए हम दे रहे हैं मिस्टर ए के बदले में, और पूरा हजार रुपए का बना तो पाँच सौ रुपए मिस्टर ए देगा, पाँच सौ रुपए मैं दूँगा इसके बदले में, तो मिस्टर ए को पाँच सौ का ही पड़ता था। तो चीजों की कीमतों को कम करने के लिए लोगों के लिए जो नेसेसरी चीज होती है, गवर्नमेंट क्या करती है, उसके ऊपर टैक्स भी इंपोज करती है। क्लियर है जी? तो गवर्नमेंट क्या करती है उसके ऊपर जो है सॉरी सब्सिडी लगाती है, सब्सिडी देती है। ये जो पाँच सौ रुपए है ना, जैसे मैंने एग्जांपल लिया कि हजार रुपए का सिलेंडर बन रहा है, मैं उसको चार सौ रुपए ही मुझे देने पड़ रहे हैं, क्यों? छह सौ रुपए गवर्नमेंट ने दे दिया है कंपनी को, तो कंपनी हजार रुपए अपने लेगी, छह सौ रुपए माइनस करेगी और चार सौ रुपए जो है वो कंज्यूमर से ले लेगी। तो ये जो छह सौ रुपए जो गवर्नमेंट ने अफोर्ड करा कस्टमर के ब्याह पर, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम सब्सिडी कहते हैं। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? बात समझे सब्सिडी क्या होता है? क्लियर है? तो इसको हम हिंदी में क्या बोलेंगे, इसको हम हिंदी में अनुदान भी बोलेंगे। मेरी बात समझे? क्लियर है? तो मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, ये पहले आप देख लीजिए, यहां तक कोई डाउट है तो प्लीज जरूर पूछे। क्लियर है? मैं बता देता हूं सब्सिडी क्या है। देखिए एक सिलेंडर है और ये सिलेंडर क्या है, इसका एक हजार रुपये प्राइस है। गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ने पे कर दिया कंज्यूमर के ब्याह पर कितना, छह सौ रुपये, या फिर मान लीजिए चलिए चार सौ रुपये गवर्नमेंट ने पे कर दिया इस पे। आ, जो कंज्यूमर पे करेगा वो तो अब छह सौ ही पे करेगा। तो जो गवर्नमेंट जो पे कर रही है कंज्यूमर के बिहाफ पर, इसी को हम क्या बोलते हैं, सब्सिडीज बोलते हैं और इसको हिंदी में कहते हैं हम अनुदान। मेरी बात समझे, सब्सिडी क्या होता है, अनुदान क्या होता है। अब देखेंगे यहां पर आप कि यहां पर आपके पास में इनडायरेक्ट टैक्स दो रुपए, लेकिन सरकार को लगा कि यार ये चीज ज्यादा महंगी हो गई है, भाई लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, नेसेसरी चीज है, तो गवर्नमेंट यहां पर क्या करेगी, गवर्नमेंट यहां पर एक काम करेगी कि बोलेगी यार एक काम करता हूं, मैं अपने बिहाफ पर सब्सिडी देना चाहूंगा। सब गवर्नमेंट एक रुपए का सब्सिडी देना चाहेगी। तो अब बताओ एक रुपए का सब्सिडी देगी गवर्नमेंट तो कंज्यूमर को कितने का पड़ेगा ये, कंज्यूमर को ये आठ रुपए का पड़ेगा। अब मार्केट में इस पर ऑफर हो जाएगा, मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो ये जो मार्केट में अब ऑफर हो जाएगा इसको बोलते हैं मार्केट प्राइस। मेरे पहले बात समझिए, सामने पहले देखिए, डाउट हो तो फिर मुझसे पूछिए। हाँ जी, तो अब आप मुझसे एक बात कहेंगे, ये बात समझ में आपको आई? चलिए अब आप मुझसे एक बात कहेंगे, सर एक बात बताइए, जब सरकार ने एक रुपए की सब्सिडी देनी ही थी तो दो रुपए का टैक्स क्यों लगाया? भैया सीधी सी बात है कि सरकार को फिर एक रुपए का टैक्स लगा देना था। अब सरकार उस पर दो रुपए का टैक्स लगा रही है, सरकार उससे पैसे ले रही है, फिर सरकार उसको सब्सिडी दे रही है, सरकार को एक रुपये टैक्स लगाना था। मेरा कहने का मतलब क्या है, आप क्या चाह रहे हैं? आप ये चाह रहे हैं कि जो सब्सिडी जो दी गई है, आपको पता ही है, जो सब्सिडीज दी गई है वो कितने दी गई है, एक रुपए का। तो आप चाह रहे हैं कि सर इनडायरेक्ट टैक्स में सब्सिडी माइनस कर लो ना आप, तो सीधा का सीधा जो आपका एक रुपये बचेगा यही आप टैक्स लगाओ। तो बच्चे इस टैक्स को हम क्या बोल, आपका जो इनडायरेक्ट टैक्स अपना इतना लगाओ। आप ये कह रहे हैं मुझसे, क्या आपके मन में ऐसी बात है या नहीं है कि सर जब दो रुपये आप इनडायरेक्ट टैक्स लगा रहे हो फिर एक रुपये सब्सिडी भी दे रहे हो, तो आप इनडायरेक्ट टैक्स अपना एक रुपये ही लगाओ ना। ये बात आप बताइए जरा, क्या आपके मन में ये सवाल है? अगर आपके मन में ये सवाल है तो बिल्कुल सही सवाल है आपका ये। और फिर लेकिन जब आप इनडायरेक्ट टैक्स में सब्सिडी माइनस करके जब आप टैक्स लगाते हो तो उसको इनडायरेक्ट टैक्स नहीं कहते, उसको बोलते हैं हम नेट इनडायरेक्ट टैक्स। और नेट इनडायरेक्ट टैक्स हमारा क्या होता है ये अभी आपको पता लगा या नहीं पता लगा, समझ में आया या नहीं आया भैया? हाँ या ना बोलो, देखो हर चीज समझा दूँगा मैं आपको। क्लियर है? जैसे बागेश्वर धाम वाले सबको हर कुछ समझा रहे हैं ना आज के टाइम पे, तो वैसे वैसे तो खैर वो तो बहुत अलग लेवल है, पढ़ाई के मामले में मैं आपको सारे डाउट आपके क्लियर कर दूँगा। ठीक है जी, यहां देखिएगा नेट इनडायरेक्ट टैक्स का बेसिकली फार्मूला क्या बना आपका, net indirect tax and NIT, net indirect tax, net indirect tax, और ये हमारे पास में क्या होगा, ये indirect tax, indirect tax minus subsidies. Clear है जी, बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो यहां पर हमारे पास में इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी क्या हो जाएगा मेरे पास में, एनआईटी हो जाएगा। भैया बात समझे नहीं समझे? तो आपको पता लगा क्या कि आप मुझसे एक बात कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि सर जो फैक्टर कॉस्ट में आप एक काम कर रहे हो कि आप इनडायरेक्ट टैक्स, फैक्टर कॉस्ट जो भी आता है इनडायरेक्ट टैक्स आप ऐड कर रहे हो, फिर आप माइनस क्या कर रहे हो, माइनस फिर सब्सिडीज भी कर रहे हो। ये सब ताम झाम नहीं करते हुए आप एक काम करो, इसको सर हटाओ, ठीक है, आप एक काम करो इसमें एनआईटी कर दो, ये पॉजिटिव भी हो सकता है नेगेटिव भी हो सकता है, एनआईटी कर दो। तो उसके बाद फिर मार्केट के लिए अवेलेबल हो जाएगा कि मार्केट में किस रेट पे जाएगा, तो क्या हो गया मार्केट प्राइस। मेरी बात समझे या नहीं समझे भैया, ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? क्लियर है? बताइए जी, ये बात आपको समझ में आई?
बताओ जरा, ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई, बताइए कि अगर आप फैक्टर कॉस्ट में एनआईटी डाल देंगे तो डायरेक्ट आप अब कहां पहुंच जाएंगे। फैक्टर एफसी का क्या मतलब है? एफसी का मतलब बच्चे फैक्टर कॉस्ट है, मैंने अभी बताया ना आपको फैक्टर कॉस्ट कहां पे, ये रहा फैक्टर कॉस्ट, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम एफसी बोलते हैं। ठीक है जी, क्लियर है। और इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे मार्केट प्राइस, ठीक है ना, कारक लागत और बाजार कीमत। ठीक है जी, बात समझे। ये आपका क्या हुआ, बाजार कीमत, और आपके पास में ये क्या होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, कारक लागत, फैक्टर कॉस्ट होता है ये। क्लियर है जी? बताइए जरा, कोई डाउट किसी बच्चे को डाउट है तो जरूर पूछे। तो अब आपको यहां पर एक बात समझ में आ गई, क्या बात समझ में आ गई, क्या, उसको जरा कंक्लूड करते हैं। क्या कि आपका मार्केट जब फैक्टर कॉस्ट में ऐड करते हो तब जाके मार्केट प्राइस आपका बनता है। तो इसका मतलब क्या है कि शुरुआत में जब फैक्टर कॉस्ट होता है, मैं लिख देता हूं, पूरा पूरा लिख देता हूं, फैक्टर कॉस्ट मतलब एफसी, एफसी में एनआईटी नहीं होता है, एफसी के अंदर इंक्लूड नहीं होता है। फॉर्मूला बनाने में काम आएंगी ये नॉलेज। ठीक है, बात समझ में आई आपको। और बात करते हैं मार्केट प्राइस की। मार्केट प्राइस मतलब कि एमपी में एनआईटी इंक्लूड करने का फैक्टर कॉस्ट बनता है ना, तो एन, इसमें एनआईटी होता है, इंक्लूडेड होता है, एनआईटी, एनआईटी इंक्लूड होता है। मेरी बात समझे, क्लियर है? अब कुछ बातें करते हैं हम, अब मेरी बात समझिएगा जरा। मैं सबसे पहले बात करता हूं डोमेस्टिक की, शॉर्ट में बता रहा हूं मैं आपको। मैं पहले बात करूंगा किसकी, एनएफआईए की बात करूंगा। बात समझे, हर एक चीज का अपनी जगह पर इस्तेमाल है, कुल मिलाकर के तीन ही चीजें हैं। ठीक है जी, तीन ही चीजें। मैं पहले बात किससे कर रहा हूं, मैं पहले बात करूंगा एनएफआईए का। ठीक है, एनएफआईए की मैं बात करता हूं तो इसमें चीजें हैं कि क्या दो, ये आपका जो है ना, आ, दो बातें हैं यहां पर। एक बात आएगी डोमेस्टिक, डोमेस्टिक में शामिल डोमेस्टिक में ये आपका इंक्लूड नहीं होता है। एनएफआईए डोमेस्टिक में नहीं होता ना, क्योंकि जब डोमेस्टिक में हम एनएफआईए ऐड करते हैं तब जाकर के क्या बनता है, नेशनल बनता है। आपको याद होगा डोमेस्टिक में हमें एनएफआईए ऐड करना पड़ता है डोमेस्टिक इनकम के अंदर, तो डोमेस्टिक में नहीं होता है। और नेशनल में इंक्लूड होता है। पहली बात समझ लीजिएगा आप, क्लियर है जी, समझे, इस बात को समझ लीजिएगा। दूसरी मैं बात कर रहा हूं किसकी, मैं दूसरी बात कर रहा हूं यहां पर डैप की। एक ही पेज पे बात समझ लीजिए तो ज़्यादा बेहतर है। डैप में तो डैप में मैं यही बताऊंगा कि ग्रॉस में, नेट में इंक्लूड नहीं होता है। नेट में नहीं होता ना डैप, क्योंकि आप ग्रॉस में से माइनस करके बनाते हैं। और क्या होता है ये, ग्रॉस में इंक्लूड होता है। ठीक है जी, क्लियर है। और बात करते हैं एनआईटी की। बस इस बात का आप ध्यान रख लेंगे ना, बस मान लीजिए कि आपको चैप्टर आपके हाथ में आ गया। एक होता है फैक्टर कॉस्ट में इंक्लूड नहीं होता है, मैंने एक एक बातें बताई हैं आपको। और एक है मार्केट प्राइस में इंक्लूड होता है। मेरी बात समझे नहीं समझे ये भैया, ये बात ध्यान रखिएगा आप बस, क्लियर है। ये रट्टा मारने वाली बात नहीं है, पहले मैंने आपको हर एक टॉपिक को अच्छे से डिटेलिंग की है, उसको अच्छे से मैंने समझाया है। और इस चीज़ को आप ज़रा ध्यान रखें, इस चीज़ को आप थोड़ा समझें। और डन भाई, कोई डाउट? तो मैं आज की क्लास में सबसे पहले आपसे यही बात कहूँगा कि बच्चे आप पहले इन बातों को अच्छे से देखिएगा, इन बातों को अच्छे से समझिएगा। नेक्स्ट क्लास हमारी होगी फार्मूला बनाने के ऊपर, जहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि जीडीपी से हम एनएनपी पे कैसे जाते हैं, एनएनपी से हम जीएनपी कैसे बनाते हैं, एट फैक्टर कॉस्ट कैसे बनाते हैं, मार्केट प्राइस कैसे बनाते हैं, इसको रीड कैसे करते हैं, फर्स्ट लेटर किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, डिटेलिंग में एक एक चीज़ मैं बताऊंगा। और अगली कक्षा में आप जो है महारत हासिल कर लेंगे फार्मूला बनाने में। और उसके नेक्स्ट क्लासेस में फिर हमारा इनकम मेथड न्यूमेरिकल्स के फॉर्मेट, देन उसके बाद न्यूमेरिकल स्टार्ट हो जाएगा अगली कक्षा में। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? यहाँ तक आपको अच्छे समझ में आया? ठीक है, तो बस आपको इनकम मेथड समझ लेना है, एक्सपेंडिचर मेथड समझ लेना है, वैल्यू एडिशन मेथड समझ लेना है कि इसका जो है कई बार फॉर्मेट को एक्सप्लेन करो वो आ जाता है, न्यूमेरिकल कई बार आ जाता है, और इन सब चीज़ों के बिना वो बातें आपकी बनेंगी नहीं। तो वो सारी चीज़ें आपको अच्छे से डिटेल में समझ में आ रहा है, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेंगे। और फिर प्रीवियस ईयर जो national income से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए हैं उस पर डिटेलिंग में डिस्कशन करेंगे, देन इस चैप्टर को हम वाइंड अप करेंगे। लेकिन अभी समय है, अभी तो हमने न्यूमेरिकल स्टार्ट नहीं किया। न्यूमेरिकल भी नाना करते हुए दस एक क्लास में हम आ, चार पांच न्यूमेरिकल भी करेंगे तो एक मेथड के ऊपर तो हमें कम से कम दस से पंद्रह न्यूमेरिकल, दस न्यूमेरिकल तो कम मिनिमम करना है हमें, तीन मेथड पे तीन न्यूमेरिकल करना है। तो अभी है टाइम, इसको अच्छे से आप सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, ये एक अच्छी बात है। ठीक है जी, मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट क्लास में। आपका जो टाइम है, जो आपका शेड्यूल है, उसी के अकॉर्डिंग जो है। ठीक है जी, थैंक यू जी, थैंक यू सो मच।